इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, तो आप लोगों को उसे बहुत ध्यान से सुनना है। यहाँ पे परीक्षा कैलेंडर में मैं चर्चा नहीं करूँगा क्योंकि पिछली जो वीडियो थी उसमें मैं परीक्षा कैलेंडर आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ और होपफुली आप लोगों को व्हाट्सएप वगैरह में मिल चुका होगा, आप लोग देख चुके होंगे। तो इसमें मैं आप लोगों को क्या चीज़ आपका आपको जो फोकस है उस पर लाना चाहूँगा कि कौन सी चीज़ आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। आप लोग देखेंगे कि कुछ इस तरह से यहाँ पे जो तारांकित है या आप बोलेंगे इस पे स्टार बने हुए हैं, तो उससे आप लोग उन एग्ज़ाम से यहाँ से आप लोग एक आइडिया ले सकते हैं कि जो तारांकित परीक्षाओं के विज्ञापन अभी प्रकाशित नहीं हुए हैं, वर्तमान वर्ष 2023 में विज्ञापन प्रकाशित किया जाना प्रस्तावित है। तो इससे आप लोग एक चीज़ ध्यान दीजिए, विभिन्न विभागों में आप लोग देखिए बहुत सारे विभाग जो हैं उसमें जॉब्स आती रहती हैं, तो आपकी जो तैयारी है उसे आपको कंटिन्यू रखना है। कहने का मतलब यही है मेरा कि आपको क्या करना है कि जो अभी आपकी तैयारी चल रही है, जैसे कि आपका एग्ज़ाम हो गया, तो एग्ज़ाम होने के बाद बहुत सारे लोग क्या करने वाले हैं। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को बता दूं कि 2000 जो है 24 में आप लोगों के फिर से क्या है, इलेक्शन है। तो जब भी इलेक्शन वाला टाइम आता है तो वो गवर्नमेंट के लिए भी एक फोकस वाला टाइम रहता है कि कब हम वैकेंसीज निकालें। तो 2024 को ये मान के चलिए आपके 2024 में तो चुनाव है, तो 2023 आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है। 2023 में आप लोगों को जो गवर्नमेंट सेक्टर के एग्ज़ाम होंगे उनमें काफ़ी सारी आ, सारे एग्ज़ाम निकलेंगे। और एक चीज़ और मैं आप लोगों को ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि एग्ज़ाम सिर्फ uttarakhand में नहीं हो रहे हैं, ठीक है, सिर्फ यूके के एग्ज़ाम नहीं हो रहे होते हैं, सेंटर के भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स ऐसे होते हैं सेंट्रल के कि जिसमें कि आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, उसमें आप कम्पीट कर सकते हैं। अब आप लोग जब तैयारी कर ही रहे हैं तो आप लोग एक चीज़ ध्यान दीजिए कि जैसे हम ये मान के चले कि आप लोग हिस्ट्री तो आप लोग पढ़ ही रहे हैं, जियोग्राफी आप पढ़ ही रहे हैं, बाकी चीज़ें आप रीजनिंग या मैथ्स आप लोग पढ़ रहे हैं, तो आप लोग uttarakhand के जीके की बजाय आप मतलब के अलावा आप लोग लगभग आपकी तैयारी सारी चीज़ों में है, तो थोड़ा सा और आप लोगों को एक्सप्लोर करना है। अब देखिए, मैं ये मानता हूँ कि गवर्नमेंट सेक्टर में एक बार आना, चाहे वो सेंटर की जॉब हो, किसी और स्टेट की हो, कई सारी जॉब्स ऐसी होती है कि उनमें कोटा रहता है बाहर का, तो थोड़ा सा आपको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। अब आ, अगर मुझे इस तरह की कोई जॉब दिखती है तो मैं उसे चैनल पर ज़रूर आप लोगों को शेयर करूंगा, बट फिर भी ये आपका एक पर्सनल ड्यूटी है कि आप अपने लिए क्या कीजिए, थोड़ा सा रिसर्च कर लीजिए। आप ये तो आप तैयार कर ही रहे हैं ना, इसके साथ में अगर आप थोड़ा बहुत और तैयारी कर लेंगे, जैसा कि जब मैं खुद तैयारी कर रहा था तो बहुत सारे स्टेट्स के उस टाइम मैं रिसर्च करता था, जैसे कि कुछ जॉब्स की वेबसाइट्स हैं, जॉब अलर्ट डॉट कॉम कोई वेबसाइट थी, तो उसमें जाकर रिसर्च किया करते थे कि अलग-अलग जो स्टेट्स हैं उसमें कुछ वैकेंसीज आ रही होती है तो भर रहे होते थे। देखिए, जब आपके पास जॉब नहीं है तो आपको कोई सी स्टेट मिल जाए, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं कि uttarakhand में आए, uttarakhand में मिल जाए तो बहुत अच्छा, अपना अपना स्टेट है और यहाँ पर आप आराम से जॉब कर सकते हैं। और फिर जो uttarakhand के लोग होते हैं थोड़ा सा ना, मेरे, मेरा मतलब खुद का मानना ये है कि बहुत ज़्यादा, बहुत शर, शराफत मैं कह सकता हूँ उनके अंदर होती है। तो आ, अपने अपने स्टेट में जॉब मिल जाए तो बहुत अच्छा। मीन्स जैसे मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ कि मुझे यूके की जॉब, जैसे यूपी में भी मेरे मेरा सिलेक्शन हुआ था, बट मैं यूपी मैंने चूज़ नहीं किया था, जबकि उस टाइम जो मेरा ग्रेड था वो यहाँ पर एलटी में मेरा यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था और यूपी में मेरा लेक्चरर में सिलेक्शन हुआ था, बट मैंने प्रेफर किया था uttarakhand में रहना। तो अपना अपना एक प्रेफरेंस है, बट फिर भी मैं ये कहूँगा कि अभी अगर आप लोगों को जॉब की नीड है, या मैं कहूँ कि अभी आपके पास जॉब नहीं है, तो आपको ये जो है आपका हिस्ट्री, जियोग्राफी, रीजनिंग, मैथ्स जो भी आप तैयार कर रहे हैं, करंट अफेयर तैयार कर रहे हैं, तो उसी उन्हीं के साथ में आप और स्टेट्स के लिए भी क्या कर सकते हैं, फाइट कर सकते हैं जहाँ भी जॉब हो सकती है। लेकिन अगर uttarakhand का हम पर्टिकुलरली बात करें तो आ, अभी 2024 मैंने कहा 2024 क्या है, बहुत इम्पॉर्टेंट एक साल आप लोगों की लाइफ में होने वाला है। तो 2023 आप लोग ऐसा मान के चलिए कि आपको चिपके रहना है, ठीक है, तैयारी के बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं करना है। आप लोगों को अपनी तैयारी खींच के 2024 तक ले जानी है और वहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को इसके, इसके बहुत अच्छे परिणाम आप लोगों को मिलेंगे। तो 2024 आप लोगों को ध्यान रखना है, खुद को थोड़ा मोटिवेटेड रखना है और जो भी आपके कोर्सेज़ वगैरह हैं उन्हें आप कैरी ऑन रखिए, जितनी तैयारी है उसे करते रहिए और अपनी तैयारी में बिल्कुल आप लोगों को ढील नहीं देनी है। आप लोगों के साथ में बहुत अच्छा होने वाला है, अच्छा आपका साल गुजरेगा और मुझे लगता है कि ये साल जो होगा वो बहुत सारे लोगों के लिए अच्छा गुजरने वाला है। तो आप लोग ज़रूर अपनी तैयारी कैरी ऑन रखिए, तैयारी करते रहिए और जुड़े रहिए। जो भी अगर आपके सवाल होंगे तो उसे आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। एक छोटा सा एक आइडिया जो माइंड में आया था वो आप लोगों के साथ शेयर करने का मन हुआ तो मैंने शेयर कर लिया है। मैं मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।